शाड़े नौ बर्षों में जिस प्रकार से आदर नरंद्र मोधी जिने गाउं गरीब किसान मजदूर के लिए जो इतासी काम किया अगर जैदी बिगत वाइशट सालों में जैदी कांग्रेस पार्टी की सरकार इस प्रकार से थोड़ा थोड़ा भी जैदी गाउं के लोगों ये आदिवाश्यों को नाम बर्कोल अपना और अपने प्रिवार के चिंता करते हैं अपने बंज के चिंता करते हैं और ज्यारखन की गाड़ी कमाय को लूट करके अपने खजाना को भरने का काम करते हैं के जूँकि भादें जाग जूटां के ज्वह बाद करने का काम ने किया है कि में उध्रे बहुत करते थे । परधान मंत्री आदें नरण conseguir ने उली हातु के धर्ती पिर जाकर के आदिवासी समाज को कोई सूध लेने वाला देश के प्रधाम मंद्र नहीं हुआ करते थे बोलते थे चुनाओं के समय में, बड़ी-बड़ी बाते करते थे, लेकिन चुनाओं बीत जाने के बाद आदिवासी समाज को लोग भूल जाते थे। प्रदेश के मिडिया परभारे आदर निश्वी पुजन पाठक जी और पत्रकार मित्रों। एक तरब आम जन में काफी खुशी का माहूल है, तो दूसरी तरब जार्खन मुक्ति, मोर्चा और कांग्रिस पार्टी के लोग हतास और निरास हैं। भारतिये जनता पाठे, राज की जनता, विशेस्क रादिवासी समाज और अन्य समाज के लोगों के द्वारा उनकी बातों को सुनने के लिए, जिस प्रकार से लाखो लाख की संख्या में खुटि की दर्तिपी बगवान बिर्शा मुंडा के पावन भोमी पर उपस्तित होने का काम किया, मानि प्रधार मंत्र जी की बातों को सुनने का काम किया, उनका भी मैं भारतिय जनता पार्टी को साबात पकट करता हूं। सडकों में सभाविक बीड के तौर पे आम जनों का जो उपस्तिती हुआ, इस प्रकार से मोदी जी को देखने के लिए जो भीड लगी, जो उत्सार उमंगर जो दिवाली का माहौल था, वो ऐसे लोगों को प्रतिवां आप पकट करता हूं। देश अजाद होने के बाद पहली बार, 75 बर्सों के बाद, पहले परदान मंत्री आजिन दरनेंदर मोदी जी ने भगवान बिर्शा मुंडा जी की पावं धर्ति प्या करके, सर्धाज सुमन और पितकर उनको सर्धान जी देने का काम किया। साथी साथ उनके परिवार जनों से मिलकर उनके सुख दुख जानने का काम किया। ऐसे देश की इतियास से पहली इस प्रकार की हम लोगों ने इद्री से देखा कि लोग तो भगवान बिर्शा मुंडा जी की बात बहुत करते थे। चर्चा बहुत करते थे। लेकिन पहले परदान मंत्री आदेश नरंद्र मोदीजी ने उली हातु के धर्ती पर जाकर के उनके लोगों से मिलने का काम सर्दास पन अबिद करने का काम किया। देश का इतियास बनाने का काम किया। और इसी विशेश आउसर पे आदिम जाती विशेश कर उनके लिए जन्मन योजना के माध्यम से आदिवासी समाज को 24,000 करोर रुपिया की योजना का सुरुवात करने का काम किया है जो बहुत बड़ा कल्यान का काम किया है। आदिवासी समाज का कोई सूध लेने वाला देश के प्रधाम मंद्र नहीं हुआ करते थे। बोलते थे चुनाओं के समय में बड़ी बड़ी बाते करते थे लेकिन चुनाओं बीद जाने के बाद आदिवासी समाज को लोग भूल जाते थे। सिर्फ उनको भोट का मसीन बना करके कांग्रिस और जार्खन मुक्ति मोर्चा ने रखने का काम किया था। उनकी समस्याओं के बारे में उनके परिशानियों के बारे में कभी चिंता करने का काम नहीं किया था। और यह अभियान उन लाखो आदिवासी परिवारों के लिए हैं जिन पर अभी तक ध्यान नहीं दिया गया है। साथी जारखन के लिए बहत्तर सो क्रोर की परिजुनावन का उद्घातन और सियनास्क हुआ है। किसान समान निदी के माध्यम से पंद्रवी किस्त गाओं के किसानों को गरीब किसानों को जिनका कभी कोई सूध नहीं लेता था। चुदाओं के समय उनके बारे में बोला जाता था चिंता की जाती थी। इन किसानों के लिए कोई सरकार आधनी मोदी जी के पहले काम नहीं करती थी। लेकिन पहली बार गाहों के किसानों के लिए तो पैसे के अब हाँ में खेती नहीं किर पाते थे भीज नहीं खरीट पाते थे खाद नहीं खरीट पाते थे वह ऐसे किसानों को पंदोरवी किस्त के रूप में अठारह हजार करोर रुपे किसानों के खाते में डिवीटी के माध्यम से सीधा भिजने का काम किया आज किसान दिल से आसिरबाद और दुआ देने का काम आदानी नरेंद्र मोदी जी को भारती जंदा पार्दी को करती है चुकि देश का इतिहास बतलाता है कि इन शाड़े नौ बर्षों में जिस प्रकार से आदर नरेंद्र मोदी जीने गाउं गरीब किसान मजदूर के लिए जो इताहसी काम किया अगर जैदी बिगत बहाद पैंशट सालों में जैदी कांग्रेस पार्टी की सरकार इस प्रका से अनिक प्रकार को जनाओं का शुरुआत किया हटिया पक्रा सेक्षन तलगरिया प्रकारों सेक्षन जरंग्डी पतातू इस्टेशन पर डबल रेल का लाइन बिशाने का काम मिला है भगवान बिर्शा मुंदा जेनती राजस अपना दिवस राष्टिय जन जाती गौरों दिवस भाई दूर सवराई जैसे उत्सवेक उसर पर प्रधान मंत्र जी के हाथों से इतना बड़ा उपहार पाकर जारकन की जनता आदिवासी समाज खुशिया मना रहा है लोगवे मुद्सा है लेकि राज की जनता को ठकने वाले जल जंगल जमीन की नारा देने वाले जं नेता कांग्रेस और जारकन मुक्ति मिरुचा के नेता हतास और निरास हैं उन्हें कारकर्म की सफलता पच नहीं रही है इसलिए उल्टी सीधी बाते अंदर गल्व वयान बाजी करके असा मैदानिक बात करने का काम कर रहे हैं इससे राज की जनता अच्छी सोच की उमीद इनकी नहीं कर पाती है इनकी नीति और नियत को जंता समझ चुकिया इनका जमीन से पर किसक राहा है जान रहें कि जंता मेरी और आसा भरी निगाहन सभरकाजें देखी ती इन आसावों में पानी फिरने का काम किया है दोखा वादों में एक बार फस्च उकी है लेकिन कहा जाता है काट की हाडे को आग पर बार बार नहीं चढ़ा जा सकता यह आदिवास्यों को नाब बरकुल अपना अपने प्रिवार के चिंता करते हैं अपने बंस के चिंता करते हैं और जहार खन की गाड़ी कमाय को लूट करके सब दलालों और विचोल्यों से लूटे जा रहा है आज बालू के जिस प्रकार से दिक्कत हुई है हम लोगों ने सपना में नहीं देखा था नहीं सोचा था कि बालू को भी सीमेंट के बोरा में 50 रुपिय से 100 रुपिय में परते बोरा लोग खरीदने का काम कर रहे हैं मुंत्री ग्राम वास योजना के माध्यम से गरीबों को आवस communicate है गरीबा आज बालू के भाल के अबbon नळीग पाराय पूरा नहीं कर पार रहा है जब कांग्रेस पार्टी की सरकार थी कि वहीं परदान मंत्रि ग्राम अवास योजना जो गौव में जाती थी तो पूरे पंचायत में दो या तीन आवास जाता था लेकिन आज द्रेंदर मोधी जी ने प्रतेक पंचायत में डिर्श हो से दो सो अवास उपलब तराने का काम किया है लेकिन यह सरकार राजी की सरकार बालू को अभामन अवासों को पूरा नहीं करवा पा रही है और जिस प्रकार से डीबीटी के माद्धम से लाबुकों के खाते में पैसा भेजने का काम आदर अंदर मोधी जी कर रहा है जबकि कांगरिस के जबाने में दिलालों और बिचोलियों के माद्धम से पैसे के लूट होती थी बंगला देशी घुस पैठियर से पूरे राज का डिमो को रफी बदल चुका है सरकार के स्वयोग से घुस पैठियर राज में अधार कार्ड रासंकार बनाते रहे हैं और आदिवासियों का हग छीनने का काम कर रहे है जिस प्रकार से बहुत तेजी के साथ धर्मानतरन करा करके लोगों का धर्म परिवूतन किया जा रहा है और जो मूल आदिवासी है उन का हग का मारने का काम किया जा है है आदिवासी समाज को हुनाहार जुमर जूतियों की हत्या हो रहे है सरकार府 बईठी है कि दूरब कांगरेस जहांगों को राज von जन्जात्तियों दलितो पीछोर मंचित्तों का इस अ опас अच्छा नहीं लग्ता यह उन्हें मुख धरह से काम करते हैं इस प्रकार से हम यह कर सकते हैं कि जिस प्रकार से नरंदर मोदी जी के बातों को सुनने के लिए लाकों लाक की संक्या में लोगों का भीड उम्री है मैदान के अंदर ठसा ठस लोगों को भीड जमावी थी उससे दूबली भीड मैदान से बाहर लोग खड़े होक करका जलक पाने के लिए लालाई थे उनकी बातों को सुने के लालाई थे पहर रखने के वाप जगह नहीं थी इस द्रिश को देख करके जारखंड मुक्ती मोर्चार कांगरिस के लोग काफी घबराए हुए हैं चुकि यह लोग गाव में जाते ही नहीं है शहरों में बैठ कर के कंडिशन में बैठ करके समाचार पत्रों को पढ़ करके प्रेस्ट करके अपने कामों का निप्टारा करने का काम करते हैं आज हार्खंड मुक्ती मोर्चार कांगरेश के जन्परतियों को गाह में जाने की हिमत नहीं है चुकि गाह में जाकर जिस प्रकार से बोले बोले बोले बाले ग्रामिन को जूटी जूटी बातों खुवा जूबला दिखा करके जो उनीश से भोल्ट बटोरने का काम किया था। उन वादों को एक भी वादा पूरा करने का काम ने किया है जिससे आज इनके कार करता और इनके नेता गाओं जाने से डरने लगे हैं और पेहान बाजी करके लोगों को गुम्रा करने का काम करते हैं लेकिन जारखंड की जनता ऐसे नेताओं को देखने का काम कर रही है और आन